हेलो फ्रेंड्स, techhealth में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम एक बार फिर बात करेंगे ABG एनालिसिस के ऊपर। तो जैसे पिछली वीडियो में मैंने सब थोड़ा सा समझाया था आपको कि कैसे कैसे ABG एनालाइज करते हैं, तो आज की वीडियो में फिर एक बार मैं आपको बताऊंगा, रिवाइज़ करवा रहा हूं। और अगर वो पहले वाली वीडियो नहीं देखी है तो आप लिंक आई बटन में दिया हुआ है, वहां जाके क्लिक करके देख सकते हो। पीएच ABG में हमने देखनी होती है एक पीएच, उसके बाद पार्शियल का कार्बन डाइऑक्साइड और उसके बाद बाइकार्बोनेट। तो पीएच जो है वो 7.35 से लेके 7.45 तक नॉर्मल मानते हैं, और उसके बाद पार्शियल कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो 35 से लेके 45 तक है, वो नॉर्मल है। उसके बाद बाइकार्बोनेट 22 से लेके 26 तक, ये 6 मिली इक्विवेलेंट पर लीटर, ये जो है ये बाइकार्बोनेट इसको नॉर्मल मानते हैं। पार्शियल ऑक्सीजन जो है ये 80 से लेके 100 तक है, पर पार्शियल ऑक्सीजन का हम ABG में ज़्यादा यूज़ नहीं करते हैं, क्योंकि यहाँ पे तीन चीज़ों का मेन रोल है ABG में, एक पीएच का, उसके बाद पार्शियल कार्बन डाइऑक्साइड का, उसके बाद बाइकार्बोनेट का। तो जो पीएच है अगर वो डाउन चली जाती है, अगर वो 7.35 से इसकी वैल्यू डाउन जाती है तो इसको हम एसिडोसिस बोलते हैं। ये एसिडिक्स वाली साइड जाती है तो इसको हम एसिडोसिस बोलते हैं। अगर ये 7.45 से अबव चली जाती है तो इसको हम एल्कोलोसिस बोलते हैं। अगर ये एल्कलाइन वाली साइड चली जाती है तो इसको हम एल्कोलोसिस बोलेंगे। अगर ये डाउन वाली साइड चली जाती है तो इसको हम एसिडोसिस बोलेंगे। तो एल्कोलोसिस, एल्कोलोसिस और एसिडोसिस में आपको समझ में आ गया है। अब इसके बाद पार्शियल कार्बन डाइऑक्साइड और बाइकार्बोनेट की वैल्यू जो है आपने देख ली है। पार्शियल कार्बन डाइऑक्साइड 35 से 45 तक होना चाहिए और बाइकार्बोनेट 22 से 26 तक होना चाहिए। अब यहाँ पे एक फार्मूला मैं आपको बता रहा हूँ, ये pH, pH directly proportional to bicarbonate and inversely proportional to partial carbon dioxide. तो अगर पीएच जो है बढ़ता है और बाइकार्बोनेट भी बढ़ते हैं तो उसको हम क्या बोलेंगे, Metabolic ALKOLOSIS. ठीक है, तो इसके लिए कैसा है कि अगर पीएच बढ़ता है और जो है पार्शियल कार्बन डाइऑक्साइड घटता है तो इसको हम बोलते हैं Respiratory ALKOLOSIS. ठीक है, ये शॉर्ट फॉर्म में ऐसे ही मैंने आपको बताया। अब यहाँ पे चलते हैं, तो पीएच जो है 7.35, 35 से लेकर 7.45 तक इसको नॉर्मल मानते हैं। तो इसमें क्या है कि अगर पार्शियल कार्बन डाइऑक्साइड इसके अपोजिट होगी। पीएच जब कम होगा तो पार्शियल कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो बढ़ती है। तो अगर ये 7.35 से पीएच डाउन चली जाती है तो यहाँ से पार्शियल कार्बन डाइऑक्साइड अप वाली साइड चली जाती है, तो इसको हम बोलेंगे Respiratory Acidosis. अगर यहाँ पे 7.45 से पीएच बढ़ जाती है और जो पार्शियल कार्बन डाइऑक्साइड है वो 35 से डाउन चली जाती है तो इसको हम बोलेंगे रेस्पिरेटरी एल्कोलोसिस। एक पॉइंट क्लियर हो गया। अगर ये पीएच डाउन गई है और जो पार्शियल कार्बन डाइऑक्साइड 35 से 45 के बीच है तो इसको रहने देना है क्योंकि वो रेस्पिरेटरी के रिलेटेड नहीं है। तो अब इसको देखना है हमने बाइकार्बोनेट के साथ। तो पीएच अगर घटती है तो बाइकार्बोनेट भी घटते हैं, जो फार्मूले में मैंने बताया। तो अगर पीएच कम है तो यहाँ से बाइकार्बोनेट भी कम हो गए, तो इसको हम बोलेंगे Metabolic Acidosis. अगर पीएच बढ़ गई और बाइकार्बोनेट भी बढ़ गए तो इसको हम बोलेंगे Metabolic ALKOLOSIS. ये चीज़ें क्लियर हो गई आपको। तो इसके बाद जो है हमारे पास एक और मैं फार्मूला आपको बता देता हूँ, रोम, R O M E। इसका मैं आपको शॉर्ट फॉर्म में बता रहा हूँ। Respiratory opposite, respiratory opposite, metabolic equal. जो रेस्पिरेटरी है वो पीएच के अपोजिट होगा तो मेटाबॉलिक जो है वो इक्वल रहेगा, तो तब जाके वो पता चल जाएगा कि ये जो है Metabolic Acidosis है या फिर Respiratory Acidosis है, या एल्कलाइन एल्कलोसिस है, Metabolic ALKOLOSIS है या फिर रेस्पिरेटरी एल्कलोसिस है। तो ये दो चीज़ें क्लियर हो गई। अब आपको एक माइंड में चीज़ आ रही होगी कि ये जो PCO2 है ये किसके रिलेटेड है, ये बाइकार्बोनेट ये किसके रिलेटेड है। तो जो बाइकार्बोनेट है ये मेटाबॉलिक के रिलेटेड होता है, ये किडनी के रिलेटेड होता है, और जो PCO2 है ये कार्बन डाइऑक्साइड है, रेस्पिरेटरी के रिलेटेड होता है और ये लंग्स के रिलेटेड होता है। ठीक है, तो PCO2 और बाइकार्बोनेट में आपको पता चल गया ये किस किस के रिलेटेड है। तो इसके बाद हम आएंगे जो कुछ एग्जांपल्स के लिए कि कैसे कैसे ABG देखते हैं, क्या क्या उसमें होता है, तो मैं आपको यहाँ पे दिखाने जा रहा हूँ। तो इसमें कुछ आपको डॉट क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे देखना पीएच, पीएच 7.3 है, तो मैंने नॉर्मल आपको बताया था 7.35 से लेके 7.45 होनी चाहिए। तो कुछ केसेस में क्या है कि जैसे अब पीएच के साथ अगर क्या आ, उसके लिए मैंने फार्मूला बताया था पीएच के साथ जो है पार्शियल कार्बन डाइऑक्साइड वो बढ़ती है, तो यहाँ पे पार्शियल कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ी नहीं है।
क्योंकि ये भी पार्शियल कार्बन डाइऑक्साइड भी घट गई है। तो जो मैंने फार्मूला बताया था ये उसके रिलेटेड काम नहीं कर रहा है। तो इसलिए फिर आपको मैं बताऊं कि अगर यहाँ पे पार्शियल कार्बन डाइऑक्साइड ये घट गई है तो वो पीएच के अपोजिट नहीं हुई है, क्योंकि अगर वो रेस्पिरेटरी एसिडोसिस होती तो यहाँ से वो इसके जो पार्शियल कार्बन डाइऑक्साइड है वो बढ़ जाती। तो इसको नहीं देखना है, फिर हमने देखना है बाइकार्बोनेट। तो बाइकार्बोनेट आपको एच सी ओ थ्री यहाँ पे मिलेगा लास्ट में। तो बाइकार्बोनेट यहाँ पे है सेवनटीन। तो मेटाबॉलिक इक्वल, मैंने जो फार्मूला आपको बताया वो मेटाबॉलिक इक्वल यानी pH directly proportional to bicarbonate. तो अगर पीएच घटती है तो मेटाबॉलिक भी वो घटेगा, बाइकार्बोनेट उसके जो है घटेंगे। तो अगर पीएच यहाँ पे घटी हुई है, एसिडोसिस में हमें पता है कि ये एसिडोसिस है, लेकिन एसिडोसिस कौन सी है वो देखने के लिए हमने ABG में देखना है। तो यहाँ पे आपको क्लियर पता चल गया ये है Metabolic Acidosis. यहाँ पे सेवनटीन है, इसके बाइकार्बोनेट जो है वो सेवनटीन है। तो 22 से लेके 26 तक होना चाहिए, पर हमारे पास 17 है। तो ये Metabolic Acidosis हुआ। पीएच डाउन गई है तो एसिडोसिस, और कौन सी एसिडोसिस है वो हमने देखना है पीसीओ टू को और बाइकार्बोनेट को। तो यहाँ पे बाइकार्बोनेट जो है वो उसके साथ जो है वो कम हुआ है, तो ये हमने देखना है Metabolic Acidosis. तो अगर यहाँ पे जो पीएच है, पीसीओ टू है वो भी यहाँ पे बड़ी होती, 35 की जगह अगर हम इसको मानते हैं 47 होती, तो फिर इसको हम Respiratory Acidosis बोल सकते थे, ठीक है। लेकिन कुछ कुछ केसेस में ऐसा होता है कि यहाँ पे रेस्पिरेटरी के भी जो है वो बड़ा होता है, रेस्पिरेटरी Metabolic Acidosis भी हो गया उसमें और Respiratory Acidosis भी होता है। तो वो काफ़ी रेयर केसेस में होता है, ऐसा कुछ आ, सभी केसेस में होता नहीं। ये चीज़ें बताई मैंने। उसके बाद आपको पीएच जो है वो मैंने बताई आपको, यहाँ पे पीएच कम हुई थी, लेकिन पीएच के साथ जो है पार्शियल कार्बन डाइऑक्साइड भी कम हुई है। तो अगर पार्शियल कार्बन डाइऑक्साइड कम होती है तो वो जो है वो उसको हम मानेंगे नहीं, क्योंकि जो पार्शियल कार्बन डाइऑक्साइड है वो बढ़नी चाहिए। जब पीएच घटती है तो वो बढ़ेगी, तो तब हम उसको Respiratory Acidosis बोलेंगे, पर यहाँ पे ऐसा नहीं है। तो इसलिए आपको एक चीज़ तो पता चल गई है एसिडोसिस और एल्कोलोसिस क्या होता है। तो इस तरीके से ये ABG हमने आपको बताई।
तो ABG की ये एग्जांपल आपको सॉल्व करके बता दी है, और भी एग्जांपल नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो इस ABG के साथ और भी कुछ वैल्यूज़ आती हैं, वो भी मैं आपको बता दूं थोड़ा सा कि ABG कैसी होती है, टेस्ट कैसे होता है। ये पी पीएच वैल्यू हो गई, फिर उसके बाद PCO2 हो गई, पार्शियल कार्बन डाइऑक्साइड, फिर पार्शियल ऑक्सीजन। तो यहाँ पे 82 से लेके 100 तक इसको मानते हैं, लेकिन कोई कोई जगह पे रेफरेंस जो है 83 से लेके 108 तक भी आता है। साथ में जो सेचुरेशन है ऑक्सीजन यहाँ पे 76 है, तो ये 95 से लेके 100 तक होनी चाहिए। तो ये भी आपको पता चल गया। HB तो जैसे नॉर्मल हम ABG में देखते हैं तो 12 पॉइंट से लेके 16 तक होना चाहिए। तो ABG में यहाँ पे HB भी आप देख सकते हो। HB के साथ ये वैल्यू हो गई ऑक्सीमेट्री वैल्यूज़, HB हो गया और ऑक्सीजन की वैल्यू हो गई, ये मेन देखनी है दोनों आपने ऑक्सीमेट्री वैल्यू। उसके बाद आपने देखना है इलेक्ट्रोलाइट्स। तो इलेक्ट्रोलाइट्स जैसे पोटेशियम जो है, पोटेशियम 5.1 है, तो इसकी जो नॉर्मल रेंज होती है 3.5 से लेके 4.5 तक होती है। उसके बाद पोटेशियम पोटेशियम हो गया, पोटेशियम की जो नॉर्मल वैल्यू है 3.5 से लेके 4.5 तक होती है। उसके बाद सोडियम, सोडियम 150 है यहाँ पे, और यहाँ पे देख सकते हो कि 135 से लेके 145 तक होना चाहिए। तो इसको जो है हम हाइपरकलीमिया भी बोलते हैं, जब पोटेशियम बढ़ गया जाता है तो हाइपरकलीमिया बोलते हैं, और जब सोडियम बढ़ जाता है तो सोडियम को हाइपरनेट्रीमिया बोलते हैं। ये दो चीज़ें भी आपके साथ क्लियर हो गई। मेटाबॉलिक वैल्यू देखती है तो मेटाबॉलिक में क्या क्या आता है, ग्लूकोज और लैक्टेट। ग्लूकोज जो है वो 70 से लेके 105 तक होना चाहिए, और लैक्टेट जो है 0.5 से लेके 1.5 तक होना चाहिए। तो यहाँ पे 5.5 है। तो ये लैक्टेट के बारे में भी मैं आपको वीडियो डालूंगा नेक्स्ट के, इसको कैसे करेक्ट करना होता है, ये थोड़ी थोड़ी ट्रीटमेंट भी मैं डालूंगा, पर अभी मैं आपको सिर्फ ये इंट्रोडक्शन के तौर पे वीडियो बता रहा हूँ इसमें। और नीचे ये बाइकार्ब्स तो आपको पता ही है इसमें क्या है, मैंने बता दिया। तो ऐसे इसकी ABG आपको एनालाइज करनी है, ये ये चीज़ें जो हैं वो मेन देखनी है। मेन आपको बता दिया, एक तो ब्लड गैस वैल्यू, उसमें तीन चीज़ें तो मेन देखनी है, पीएच, पार्शियल कार्बन डाइऑक्साइड, और साथ में जो है एसिड बेस के लिए हमने बाइकार्बोनेट देखने हैं। फिर उसके बाद ऑक्सीमेट्री वैल्यू में आपने O2 सैचुरेशन देखनी है और HB देखना है। उसके बाद इलेक्ट्रोलाइट्स में देखना है आपने सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम मेन।